जैस्रमन नाराण मित्रो मित्रो महर्शी पारासर ब्रयात पारासर होरा सास्त्रम के सोलहवे अध्याय में चतुर्थ वाव से सम्मंधित फलादेश करते हैं और चतुर्थ वाव से संबंधित माता के सुख को वाहन के सुख को जमीन जायदाद घर आदी के सुख के विशाय में तथा आपके जीवन में और अन्यकिस प्रकार के सुख प्राप्त होंगे इस विशाय में बतलाते हुए 14 स्लोक लिखते हैं तो आज के परले हमने इन 14 स्लोकों में से 8 स्लोकों का वर्णन कर दिया है अगर आपने उन वीडियोज को नहीं देखा है तो आप हमारे यूटूब के चैनल पर जाईए और वहां जाकर के इन सब वीडियोज के साथ साथ अन्य अनेको सुधवेदिक जोतिस के ज्यान से परिपुर्ण वीडियोज को देखिए तथा आपने जोतिस के ज्यान को बढ़ाईए ठीक है तो चलिए आज हम 9 स्लोक को देखते हैं कि 9 स्लोक में पसुधन के विशय में क्या कहते हैं मार्सी पारासर कहते हैं कि सुखे रविजुते मंदे चंद्रे भाग्यगते सती लाभस्थान गतो भावमो गव महिस्या दिलाभकृत तो मित्रों मार्सी पारासर अपने 9 स्लोक में कहते हैं कि जदी चौथे घर में सनी और सुर्य दोनों एक साथ बैठे हो आपकी कुंडली में चंद्रमा भाग्यभाव में बैठा हो तथा मंगल 11 गर में बैठा हो तो ऐसे जातक को अपने जीवन में दुधारू पसुओं का बहुत सुख प्राप्त होता है तो आप भी अपनी कुंडली देखिए और इस प्रकार के फल को अपने बुद्धी के अनुसार निकालिए और अगर संभव ना हो या फिर आपकी कुंडली ही ना हो तो आप हमसे संपर्ग करके अपनी हस्तरेखा दिखा करके बहुत कुछ ज चोड़ दिए हमें जैसे ही समय मिलेगा हम आपके प्रस्नकाब बिल्कुल निसुल्क और सटीक जवाब यूटूब पर ही दे देंगे ठीक है जैस्त्रमन नाराया